सीबीआई कैसे करेगी काम? तो मैं आपको एक ब्रीफ इंफॉर्मेशन देता हूं कि सीबीआई ने अलग अलग टीमें गठित की हैं और सभी टीमों को अलग अलग टास्क दिए गए हैं। नुपुर प्रसाद के नेतृत्व में सीबीआई की टीम शुक्रवार को बांद्रा डीसीपी के दफ्तर पहुंची। बांद्रा डीसीपी ही इस मामले की अभी तक छानबीन कर रहे थे। सूत्रों के मुताबिक सीबीआई की टीम के साथ बांद्रा डीसीपी ने केस से जुड़ी सभी जानकारियां साझा की हैं। सीबीआई ने जांच के लिए चार से पांच टीमें बनाई हैं। एक टीम मुंबई पुलिस के साथ सहयोग करेगी और दूसरी घटनास्थल से जुड़ी जांच पर ध्यान देगी। बाकी जो टीमें हैं वो पूछताछ और फील्ड में जाकर सबूत इकट्ठे करेगी। सूत्रों ने कहा है कि सीबीआई 14 जून के दिन की घटना को भी रिक्रिएट करेगी और सुशांत की मौत के बाद वहां पहुंचने वाले पहले पांच व्यक्तियों से कड़ी पूछताछ करेगी। सीबीआई सुशांत की ऑटोप्सी करने वाले डॉक्टर से भी पूछताछ करेगी। अगर जरूरत पड़ी तो सीबीआई की टीम मुंबई पुलिस के डीसीपी से भी बात करेगी और पता करेगी कि जो सुशांत के परिवार ने फरवरी महीने में व्हाट्सएप मैसेज साझा किया था उनके साथ, जिसमें सुशांत को धमकी दी गई थी, उस पर कोई एक्शन क्यों नहीं लिया गया। इसके अलावा जांच एजेंसी सुशांत, उनकी दोस्त रिया चक्रवर्ती और दूसरे अन्य लोगों के कॉल रिकॉर्ड की को भी खंगालेगी। इससे पहले शुक्रवार को सीबीआई ने एम्स के फॉरेंसिक विभाग से संपर्क कर केस में उसकी मेडिको लीगल ओपिनियन मांगी थी। केंद्रीय जांच एजेंसी जो है उसने मेडिकल संस्थान को भेजे पत्र में कहा था कि वह फॉरेंसिक विशेषज्ञों को जल्द से जल्द जरूरी मेडिकल पेपर्स, पोस्टमार्टम रिपोर्ट है, वीडियोग्राफ और विसरा रिपोर्ट जो है वो उपलब्ध कराएगी। सीबीआई ने अनुरोध किया था कि सुशांत सिंह राजपूत मौत के मामले में दिल्ली एम्स डॉक्टरों का एक मेडिकल बोर्ड गठित हो जो अपनी महत्वपूर्ण राय दे सके। जल्दी डॉक्टरों की टीम मुंबई जा सकती है। तो अभी तक इतना ही, आगे जो भी अपडेट्स होंगे मैं आपको बताऊंगा।